custom rom तो इंस्टॉल करना है यारो, लेकिन बहुत रिस्की है। फ़ोन के साथ कुछ प्रॉब्लम हो गई, फ़ोन नहीं खोला तो क्या होगा, पापा तो मार ही देंगे मेरे को। तो टेंशन लेने की बात नहीं है, आज की वीडियो में आपको एकदम क्लियर कर दूंगा custom rom कैसे इंस्टॉल करते हैं, क्या क्या प्रोसेस रहता है custom rom को इंस्टॉल करने का। मैंने अपने डिवाइस में बहुत से custom roms को इंस्टॉल किया है। मेरे को याद है जब मैंने अपने डिवाइस में फर्स्ट custom rom को इंस्टॉल किया था तो मेरा डिवाइस बंद हो चुका था। तीन दिन तक मेरा डिवाइस ओपन नहीं हो रहा था। मैं बहुत डर गया था कि क्या होगा, पापा को भी नहीं बता सकता। ऐसे ऐसे करके मैंने अपने डिवाइस को जो है ओपन कर लिया और जो जो भी गलती मैंने करी है आप वो गलती नहीं करो, इसकी मैं पूरी ट्राई करूंगा। सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इस वाले वीडियो में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करेंगे। अपने कौन से भी डिवाइस में custom rom को इंस्टॉल कर रहे हैं, एक चीज आपको यहाँ पे पहले मेक श्योर करना है। सबसे पहले आपको अपने डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक करना है। अब बहुत से ब्रांड्स का अलग अलग प्रोसेस रहता है बूट लोडर को अनलॉक करने का। Xiaomi device का बूट लोडर आप अगर आप अनलॉक करना चाह रहे तो उसके लिए अपने चैनल पर ट्यूटोरियल है, आप देख सकते हैं। With PC and without PC दोनों प्रोसेस से आप अपने डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक कर पाएंगे। वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बूट लोडर अनलॉक के लिए अब आगे के स्टेप्स क्या रहेंगे। बूट लोडर को अनलॉक करने के बाद आपको अपने डिवाइस का कोड नेम पता करना पड़ेगा। अब ये कोड नेम क्या रहता, कैसे आप पता कर पाएंगे वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो जैसे कि आपको पता होगा कि हर एक डिवाइस का मॉडल नंबर रहता यूनिक, वैसे यहाँ पे हर एक डिवाइस का यूनिक कोड नेम रहता। इस कोड नेम की मदद से आप अपने डिवाइस के कस्टम रिकवरीज, custom roms को डाउनलोड कर पाएंगे जो कि सिर्फ आपके डिवाइस में वर्क करेंगे। मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग में बहुत सी गलती कर दी थी कि दूसरे डिवाइस के custom roms अपने डिवाइस में फ्लैश कर दिया था और दूसरे डिवाइस की कस्टम रिकवरी भी मैं अपने डिवाइस में फ्लैश कर दिया था। तो मेरे को यहाँ पे सीधा स्क्रीन पे आ गया था this system has been destroyed. बहुत डर गया था मैं। तो ऐसी गलती आप मत करिए, सिर्फ वही कस्टम रिकवरी आप इंस्टॉल करिए जो आपकी डिवाइस में सपोर्ट करेगी। कोड नेम की मदद से आप उस वाले कस्टम रिकवरी को डाउनलोड कर पाएंगे। तो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि आप अपने डिवाइस का कोड नेम कैसे पता कर पाओगे। कोड नेम को पता करने के लिए आपको यहाँ पे सिंपली अपने ब्राउजर में आ जाना है और यहाँ पे आप गूगल पे सर्च कर दीजिए आपके डिवाइस का नाम। डिवाइस के नाम के बाद आपको यहाँ पे कोड नेम टाइप कर देना है। तो इतना सब कुछ सर्च कर देने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे डिवाइस का कोड नेम यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है करना। तो इस कोड नेम की वजह से मैं अपने डिवाइस के custom recovery and custom ROMs को डाउनलोड कर पाऊंगा। अब यहाँ पे इस वाली वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे सारे Xiaomi device के कोड नेम्स आपको मिल जाएंगे। जैसे Xiaomi 14 का यहाँ पे हाउजी कोड नेम है, 14 Pro का यहाँ पे सिंगोंग कोड नेम है। वैसे ही आपको यहाँ पे आपके डिवाइस का कोड नेम भी मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हैं वहाँ जाके। कोड नेम तो अपन पता कर लिए, अपन बूट लोडर अनलॉक कर लिए, कोड नेम अपने को मालूम पड़ गया। अब थर्ड स्टेप है यहाँ पे कस्टम रिकवरी को इंस्टॉल करने का। तो आप अपने डिवाइस के supported custom recovery code name की मदद से डाउनलोड कर पाएंगे। कैसे मैं आपको बताता हूँ। तो अपने डिवाइस की सपोर्टेड कस्टम रिकवरी को इंस्टॉल करने के लिए हम यहाँ पे कोड नेम का यूज करेंगे। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे कोड नेम Poco X3 का कोड नेम ले रहा हूँ। Poco X3 का कोड नेम करना है तो मैं सिंपली यहाँ पे मैं सर्च करूंगा गूगल पे करना कस्टम रिकवरी डाउनलोड। तो यहाँ पे XDA forums की पॉपुलर वेबसाइट आपको मिल जाएगी। इस पे आपको आपकी डिवाइस की सपोर्टेड कस्टम रिकवरी डेफिनेटली मिल जाएगी। इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने करना यहाँ पे सर्च किया था तो मेरे डिवाइस का नाम यहाँ पे शो कर रहा है Poco X3। तो यहाँ से आप अपने डिवाइस की सपोर्टेड कस्टम रिकवरी को डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पे आपको डाउनलोड का सेक्शन मिल जाएगा। तो ऐसे आप कस्टम रिकवरी को डाउनलोड कर पाएंगे।
तो इतना सारा प्रोसेस करने के बाद आप अपने डिवाइस की कस्टम रिकवरी तो डाउनलोड कर चुके होंगे। अब बारी है फ्लैश करने की। तो फ्लैश करने के लिए आप पीसी और विदाउट पीसी दोनों की मदद से आप इसको फ्लैश कर पाएंगे। कंटेंट आपको मिल जाएगा अपने इस चैनल पे, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा और ऊपर आई बटन पे भी लिंक डाल दूंगा। कस्टम रिकवरी डाउनलोड कर लिए, फ्लैश भी कर लिए। अब अपने को custom rom को डाउनलोड एंड फ्लैश करना पड़ेगा। कोड नेम की मदद से अपन वो डाउनलोड कर सकते हैं, आपको पता ही है, फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। तो अपने डिवाइस का सपोर्टेड custom rom को डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पे गूगल पे सर्च करेंगे करना। ये करना सिर्फ मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ। आप अपने डिवाइस का कोड नेम यहाँ पे टाइप करिए, करना custom rom डाउनलोड मैं यहाँ पे टाइप कर दूंगा। तो यहाँ पे फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगी, इसको ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको बहुत से custom roms मिल जाएंगे, Cherish O S, Octavio O S, Pixel plus U I, ये सारे custom rom सिर्फ करना यानी कि पोको एक्स थ्री में वर्क करेंगे। तो ऐसा आप अपने डिवाइस का custom rom भी डाउनलोड कर सकते हैं with the help of code name. ये सब कुछ करने के बाद अब आपके पास custom rom है आपके डिवाइस का। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको फ्लैश कैसे करना है। अपनी कस्टम रिकवरी में आपको आ जाना है। यहाँ पे सबसे पहले एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, आपको यहाँ पे करंट स्टॉक रोम का बैकअप लेना है। अगर इनकेस आपका custom rom बूट नहीं किया तो आप स्टॉक रोम को रिफ्लैश कर सकते। मैंने यहाँ पे नहीं किया था, इसीलिए मेरा डिवाइस तीन दिन तक बंद हो गया था। बैकअप लेने के लिए आप इस वाले बैकअप वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ पे आप सारे चेक बॉक्सेस को चेक करके बैकअप ले लीजिए। वैसे आप अपने यूएसबी ओटीजी में और अपने माइक्रो एसडी कार्ड में इसको बैकअप कर सकते हैं। स्टॉक रोम का फाइल साइज यहाँ पे बहुत हाई रहता, आपको यहाँ पे ट्वेंटी जीबी के प्लस स्टोरेज फ्री रहना चाहिए, तभी आप यहाँ पे बैकअप ले पाएंगे। बैकअप ले लीजिए, सेफ साइड को अच्छा रहता। अगर बैकअप नहीं लेंगे, इनकेस custom rom बूट नहीं हुआ तो आपका फोन भी मेरी तरह तीन दिन या फिर उससे भी ज्यादा बंद हो जाएगा। ऑलवेज यहाँ पे बैकअप लेके रखिए। बैकअप लेने के बाद आपको अपना करंट स्टॉक रोम है उसको डिलीट करना पड़ेगा। उसके लिए अपन क्या करेंगे, वाइप पे चलेंगे, एडवांस वाइप पे टैप करेंगे। यहाँ पे Dalvik pack cache, cache, meta data, data जो भी वेंडर जो भी है आपके पास, सिर्फ यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज, यूएसबी और माइक्रो एसडी कार्ड, ये तीन ऑप्शंस को स्किप करके आप यहाँ पे सारे ऑप्शन को चेक कर दीजिए और स्वाइप कर दीजिए। आपका स्टॉक रोम यहाँ पे एक डिलीट हो जाएगा। इतना होने के बाद बैक आ जाइए, इंस्टॉल पे चलिए। सबसे पहले आपको यहाँ पे फर्मवेयर इंस्टॉल करना है। फर्मवेयर पे टैप करिए, स्वाइप कर दीजिए। फर्मवेयर का यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाता। फर्मवेयर फ्लैश होने के बाद आपको यहाँ पे बैक आना है और आपको यहाँ पे custom rom को फ्लैश कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं custom rom भी अपना फ्लैश हो चुका है। अपन यहाँ पे होम वाले बटन पे टैप करेंगे और आपको यहाँ पे अपने डिवाइस को फॉर्मेट करना पड़ेगा। विदाउट फॉर्मेट किए आपका custom rom बूट नहीं होगा, तो फॉर्मेट मैंडेटरी है। वाइप पे चलेंगे, फॉर्मेट डाटा पे टैप करेंगे, यहाँ पे कीबोर्ड पे वाई ई एस टाइप करके अपन टिक कर देंगे। अपना डिवाइस यहाँ पे फॉर्मेट भी हो चुका है। अब आपको यहाँ पे अपने डिवाइस को बूट करना है और आपका डिवाइस सक्सेसफुली बूट होगा, कोई भी आपको यहाँ पे एरर फेस करने को नहीं मिलेगा। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। ऐसे यूजफुल इन्फॉर्मेशन मैं आपको देते रहता हूँ। अगर थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी वीडियो को तो यारो सब्सक्राइब तो कर दो यारो, बहुत ज़रूरत है सपोर्ट की। और इस वीडियो को शेयर करना। तो चलो फिर अपन वीडियो को एंड करने वाले हैं।
Foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.